हाय फ्रेंड्स, लर्निंग की इस सीरीज में दूसरा Video आपके लिए लेके आ रहा हूं एक और नई स्ट्रेटजी, बड़ी दमदार स्ट्रेटजी जिसको अगर आपने शिद्दत से प्रैक्टिस किया, शिद्दत जी हाँ, डिसिप्लिन बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर कम से कम एक महीने बाईस से इक्कीस दिन होते हैं Trading के, एक्टिव डेज रहते हैं, आपको पूरे इक्कीस से बाईस दिन के लिए उस स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट करना ही होगा, चाहे आप पेपर ट्रेड करें चाहे एक्चुअल ट्रेड करें। अगर उस स्ट्रेटजी के होने वाले लॉसेस पे आप घबरा के बाहर हो जाएंगे तो आपके पैसे कमाने की संभावनाएं खत्म हो जाएगी, बाजार से आप बाहर हो जाएंगे। तो बाजार में जो एक सक्सेसफुल ट्रेडर होता है वो लॉसेस से डरता नहीं है और प्रॉफिट से बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होता नहीं है। It is all about balancing your greed and fear. लालची होना बहुत ज़रूरी है जी हाँ, पर घबराहट भी होनी बहुत ज़रूरी है। लोग कहते हैं कि घबराइए मत, डरिए मत, लालच को कंट्रोल कीजिए। मैं कहता हूँ दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। लालच जितना बड़ा होगा बाजार में आपके पैसे बनाने की संभावना उतनी बढ़ जाएंगी, बट आपको अपने डर पे कंट्रोल करना पड़ेगा और आपका लालच बिल्कुल इम्प्रैक्टिकल नहीं होना चाहिए। आपको समझ में आना चाहिए कि हाँ, मैंने जो ट्रेड में एंट्री की है वो बढ़िया की है, टाइमिंग सही है, करेक्ट एंट्री की है, तो आप लालच बड़ा कीजिए, कोई तकलीफ नहीं है। आपको थोड़ा एक्स्ट्राऑर्डिनरी मार्केट में रहना ही पड़ेगा। चलिए, एक ऐसी स्ट्रेटजी बहुत ही सिंपल, आपने बहुत सुनी होगी, चलिए मैं भी उसकी चर्चा आपसे कर देता हूं। स्ट्रेटजी को समझने से पहले मुझे एक बात बताइए, एक नया हाई कब माना जाता है? सोच के देखिए, एक नया हाई जब माना जाता है जब वो पुराने हाई को तोड़ दे। सिंपल है, इसमें कोई बुकिश तो नहीं है या कोई बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी बात तो मैंने नहीं की। ये एक नया लो की अगर बात करें तो नया लो कब कहेगा? जब पिछले लो को हम काट देंगे। अब ये आपके ऊपर मैं छोड़ता हूं कि आप किस टाइम फ्रेम पे काम करते हैं। अगर आप पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे काम करते हैं तो पिछले पांच मिनट के टाइम फ्रेम के हाई लो को हम लेके चलेंगे। अगर आप पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे काम करते हैं तो पिछले पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे हम काम करेंगे। अगर आप एक घंटे पे स्विंग Trading करते हैं तो पिछले एक घंटे के हाई लो पे काम करेंगे। और अगर आप पोजिशनल ट्रेडर हैं, इन्वेस्टर हैं, तो पिछले एक दिन, एक वीक, एक महीना, एक साल आपके ऊपर छोड़ता हूं कि आप कैसे ट्रेडर हैं, कैसे निवेशक हैं। यहां मैं बात कर रहा हूं उन लोगों की जो इंट्राडे Trading करना पसंद करते हैं। तो जो ज्यादा लोग हैं वो पांच से पंद्रह मिनट के Trading साइकिल को ज्यादा पसंद करते हैं। तो इस स्ट्रेटजी को हम पांच मिनट और पंद्रह मिनट पे दोनों पे टेस्ट करने वाले हैं, देखते हैं कि क्या रिजल्ट आ सकते हैं। और होमवर्क के तौर पे आपको बैक टेस्टिंग करने के लिए टाइम दूंगा, इस पे बैक टेस्टिंग कीजिएगा। मैं हमेशा से कहता हूं ब्लाइंड बिलीफ नहीं करना है, बिल्कुल ब्लाइंड बिलीफ नहीं करना है, बट हाँ, इस स्ट्रेटजी की जो एक्यूरेसी है, अगर सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी एक्यूरेसी अगर हो जाती है तब भी आप पैसा बनाएंगे, आपको लॉसेज नहीं है, गारंटी है मेरी। आप अगर रोज के दो हज़ार तीन हज़ार बनाना चाहते हैं या महीने में अपनी सैलरी निकालना चाहते हैं बीस पच्चीस हज़ार चालीस हज़ार रुपए की, तो बड़ी आसानी से निकल सकती है अगर आपने छोटी सी कैपिटल लगाई है तो। अगर आप ज्यादा बड़ी कैपिटल के साथ भी काम करते हैं तो भी कोई हर्ज नहीं है। मनी मैनेजमेंट करके रिस्क रिवार्ड रेशो को तय करना होगा, उसके बाद काम कीजिए, कोई आपको पैसा बनाने से रोक नहीं सकता। हम बात कर रहे हैं opening range breakout की। जिन लोगों को मालूम है they can leave the video, but those who want to understand कि मेरा मेरा नजरिया क्या है काम करने का, प्लीज इस Video को देखिए। और अंत में हो सकता है आपके लिए फिर से कोई बोनस टिप हो जो आपको काम करने में बहुत हेल्प करने वाली हो। ठीक है, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम इसको लेके चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम साइकिल के ऊपर में। पंद्रह मिनट के टाइम साइकिल पे आपको करना क्या है, पहले पंद्रह मिनट की कैंडल को आपको बनने देना है। जी हाँ, पहले पंद्रह मिनट की कैंडल को बनने देंगे, आप बिल्कुल भी उस पर काम नहीं करने वाले हैं। चलिए देखिए, अगर हम बात करते हैं, हमने रिलायंस का स्टॉक लगा के रखा है। अक्सर आपको रिलायंस के आपको एग्जांपल मिलेंगे मेरे वीडियोस के अंदर, बहुत ही फेवरेट शेयर है मेरा। यहाँ पे ये जो कैंडल है आप देख सकते हैं, ग्रीन बार है जिसपे मेरा कर्सर मूव कर रहा है। इसका अगर आप हाई लो देखिए, यहाँ पे देखिए हाई लो दिख जाते हैं ZERODHA के टर्मिनल पे।
हाई है नाइनटीन ट्वेंटी टू का, लो है एटीन नाइंटी नाइन का, मतलब ये मोटा मोटा बीस रुपए के बाईस रुपए के आसपास की एक कैंडल बनी है। अब मुझे क्या करना है, ब्लाइंडली कुछ नहीं करना, कोई दिमाग नहीं लगाना। जब नौ पंद्रह होने में एक आध मिनट बची हुआ है, नौ पंद्रह हो जाए तो आपको इसके हाई लो को मार्क कर लेना है। इसको करने के लिए आपको अपने टूल बॉक्स में जाना है, चुपचाप से एक हॉरिजॉन्टल लाइन को इस्तेमाल करना है। ये आपने हाई मार्क कर दिया और ये आपने इसका लो मार्क कर दिया, ठीक है, ये लो मार्क हो गया। उन्नीस सौ से उन्नीस सौ बाईस की एक रेंज है, आपने छोड़ दिया। अब आप बाई कब करेंगे? जो बाय करने के शौकीन है वो तभी बाय करेंगे जब बाजार अप ट्रेंड में आएगा। जी हाँ, अप ट्रेंड कब स्टार्ट होगा? जब वो उन्नीस सौ बाईस के ऊपर चलने लगेगा। अब ये कैंडल में क्लोजिंग क्या हुई है? ये कैंडल में उन्नीस सौ बाईस का हाई लगा, लो लगा अठारह सौ निन्यानवे के आसपास का, क्लोजिंग हुई उन्नीस सौ सत्रह की। अब उन्नीस सौ सत्रह की जब क्लोजिंग है तो क्या आप स्टॉप लॉस बाइंग नहीं लगा सकते? जी हाँ, आपको एडवांस में स्टॉप लॉस बाइंग लगानी होगी उन्नीस सौ बाईस से ऊपर में। तो उन्नीस सौ बाईस रुपये पचास पैसे लगाइए, उन्नीस सौ बाईस रुपये पचासी पैसे लगाइए, उन्नीस सौ बाईस रुपये या उन्नीस सौ तेईस रुपये लगाइए। जितना आपको लगता है एक मार्जिन रखना है, आपको छोटा सा मार्जिन जरूर रखिएगा, क्योंकि कभी कभी क्या होता है फॉल्स सिग्नल्स आ जाते हैं। फॉल्स सिग्नल्स को अवॉइड करने के लिए एक अच्छा सा ट्रेंड लेने के लिए जो भी हाई लगा हो उससे कम से कम एक एक दो रुपये ऊपर लगाइए। तो उन्नीस सौ बाईस उन्नीस सौ चौबीस लगाइए, उन्नीस सौ पच्चीस लगाइए, उन्नीस सौ तेईस लगाइए, लगाइए जरूर। ऐसे ही एक बिड लगा आप लगा के रखेंगे अगर वो लो को ब्रेक करता है, क्योंकि आपको मालूम नहीं है पंद्रह मिनट हुए हैं बाजार को खुले हुए, कौन किस शेयर में कब सेलिंग चालू कर दे आपको नहीं मालूम होता, कौन किस शेयर में बाइंग चालू करते है आपको नहीं मालूम होता। दोस्तों बहुत ही वनीला स्ट्रेटेजी है, बहुत ही मक्खन स्ट्रेटेजी है, आप इसको इस्तेमाल कीजिए, मैं आपको दावा दे सकता हूँ। पर बीस दिन बाईस दिन आपको काम करना होगा, किसी ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है दोस्तों, सीरियसली बता रहा हूँ, किसी ट्रेनिंग की जरूरत नहीं है। देखिए उन्नीस सौ बाईस के ऊपर चलेगा बाई करने वाला हूं और उन्नीस सौ से नीचे चलेगा सेल करने वाला हूं। प्रॉफिट कब बुक करने वाला हूं? प्रॉफिट बुक करने के दो रूल आपको देता हूं। एक तो रहेगा रिस्क रिवार्ड रेशियो, कि जितना आप स्टॉप लॉस लगा रहे हैं, स्टॉप लॉस क्या रहेगा, हाई के जब हाई से ऊपर आप ट्रेड करें तो लो स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो यहाँ पे बाईस रुपए का स्टॉप लॉस है, बड़ा स्टॉप लॉस है, तो कम से कम वन is to to का मैं स्टॉप लॉस लेके चलूंगा तो मुझे forty four rupees forty four points मुझे कम से कम चाहिए, ठीक है। या फिर अगर मुझे स्टॉप लॉस लगाना है, मुझे स्टॉप लॉस कम लगाना है, तो कम से कम ये जो रेंज थी बाईस रुपए की, मैं इसका फिफ्टी परसेंट कर लूंगा, तो दस रुपए का स्टॉप लॉस मैं लगाऊंगा, नाइनटीन ट्वेंटी फोर से ऊपर बाय करूंगा, नाइनटीन फोर्टीन का मैं स्टॉप लॉस लगाने वाला हूं, ठीक है। चलिए देखते हैं मार्केट आगे बढ़ती है तो ये कैसे परफॉर्म करता है। या तो हाई से ऊपर मेरा ट्रेड ट्रिगर हुआ या मेरा सेल से नीचे ट्रेड ट्रिगर हुआ। जो भी ट्रेड मेरा ट्रिगर हुआ दूसरी मैं बिड हटा दूंगा और अपने ट्रेड को कंटिन्यू करूंगा। या तो मैं पूरे सवा तीन बजे तीन बज के पंद्रह मिनट में ट्रेड करने वाला हूं, या फिर आपको जब आपका प्रॉफिट आपके रिस्क रिवार्ड रेशियो के फेवर में पड़ने लगे तब आप उस ट्रेड को काट सकते हैं। चलिए देखते हैं, ये धीरे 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 चलने लगा बाजार और यहां से इस कैंडल के आसपास आके हमको ग्यारह बजे के आसपास में ये ओपनिंग रेंज ब्रेक हुई है। उन्नीस सौ बाईस के ऊपर ट्रेड चला है, उन्नीस सौ चौबीस का अगर हमने बिल्ड लगा के रखी थी तो हमें ब्रेक मिला है। और यहां से ये ट्रेड चलते चलते आप देखेंगे तीन पंद्रह पे हमको काटना है। तीन पंद्रह की हमारी कैंडल ये है उन्नीस सौ पचपन नाइनटीन फिफ्टी एट, मतलब कम से कम हमको वन is to to का इसके बारे में था जो तीन बज के पंद्रह मिनट पे हमें प्रॉफिट मिला। अब आप कहेंगे तो तुक्का होगा, चलो कोई बात नहीं, एक और रैंडम ट्राई करते हैं। अगले दिन देखते हैं, अगले दिन की हमारी कैंडल है ये, इसको भी मार्क कीजिए, इसका हाई पकड़िए नाइनटीन सेवेंटी फाइव का और लो पकड़िए नाइनटीन सिक्सटी का, पंद्रह रुपए की रेंज हो गई।
या तो हाई से ऊपर ट्रिगर होगा हमारा ट्रेड या लो से नीचे ट्रिगर होगा, तो दोनों में से एक चीज हमें मिलने वाली है। जो ट्रेड ट्रिगर हो जाएगा उसको कंटिन्यू करेंगे। दोस्तों बाईस दिन कम से कम करना है, मैं लिख के दे सकता हूँ, कोई ट्रेनिंग लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, किसी दूसरी स्ट्रैटेजी को फॉलो करने की कोशिश नहीं करेगी, कोई इंडिकेटर नहीं, प्योर प्राइस एक्शन, ठीक है ना। ये प्राइस एक्शन क्या कह रहा है यहाँ पे, अब आपने क्योंकि एडवांस में बिड लगा के रखी है तो आपका ट्रेड जंप नहीं होगा। यहाँ पे लो था नाइनटीन सिक्सटी का, तो सिक्सटी से नीचे में मेरा बिड रहेगा, नाइनटीन फिफ्टी एट से नीचे टूटता है तो मैं सेल करने की कोशिश करूंगा, या फिर मैं nineteen seventy five, nineteen sixty, nineteen seventy six, nineteen seventy seven लगा देता हूँ, सेवेंटी सेवन से ऊपर बाय करने वाला हूँ। अब यहाँ पे नाइनटीन फिफ्टी एट से नीचे मेरा ट्रिगर हुआ है नाइन बज के फोर्टी फाइव मिनट्स में, आधे घंटे के बाद मेरा ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ। और ये फिर आगे जाके देखिए दो बजे के आसपास में उन्नीस सौ बाईस तक ही आ चुका है। वन is to to का अगर रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अगर आपने यहाँ किया होता तो यहाँ पे भी आप प्रॉफिट में आ गए हैं। नहीं तो अगर मान लीजिए सवा तीन बजे ट्रेड करते रूल के हिसाब से तो नाइनटीन थर्टी, नाइनटीन फोर्टी के आसपास आपका ट्रेड खर्च जाएगा। नाइनटीन फिफ्टी एट से नाइनटीन फोर्टी फिर से आपको कुछ अठारह बीस रुपए मिले। अगर आप फ्यूचर्स करते हैं तो पाँच सौ शेयर में बीस रुपए का मतलब दस हज़ार रुपए, एक दिन में दस हज़ार रुपए, आपकी सैलरी दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार होगी। जो बहुत छोटी कंपनीज में काम करते हैं, स्टॉक मार्केट में करियर बनाना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए ये रोज के दो से पाँच हज़ार रुपये बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आप रोज पाँच सौ हज़ार रुपये बनाने की कसम खा लें तो एक वक्त ऐसा आएगा कि आपको प्रोफेशनल ट्रेडर बनने से कोई रोक नहीं सकता। कोई भी प्रोफेशनल ट्रेडर बाजार में हर हलचल को पकड़ता है, अपना डिसिप्लिन तय करता है, मनी मैनेजमेंट करता है, उसके बाद ही ट्रेड करता है। अब दोस्तों इस वीडियो के अंत में जैसे हमेशा आपको एक एडवाइस करता हूं, एक बोनस टिप देने की कोशिश करता हूं, वो ये है कि जितने भी पैसे आपके पास हैं आप उसको कभी भी पूरे पैसे को इन्वेस्ट ना करें, ट्रेड ना करें। उसमें से कम से कम सिर्फ दस परसेंट पैसे को ही आप Trading में इस्तेमाल करें। अस्सी से नब्बे परसेंट पैसे को आपको स्विंग Trading या पोजिशनल Trading या फिर इन्वेस्टमेंट में इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि अगर आप पूरा पैसा Trading में लगा देंगे और आप सीख रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, और अगर आपको वहां लॉसेज हो गए तो दोस्तों जो आपका दिल टूटने वाला है उसकी भरपाई कोई नहीं हो सकती। कोई भी आपको वापस इस मार्केट में खड़ा नहीं कर सकता। जो आपके सपने थे चकनाचूर हो जाएंगे, क्योंकि ये मार्केट पैसों से भरी हुई है। ये इतना बड़ा समुद्र है कि जितना चाहे आप निकाल सकते हैं, बट बिना प्रैक्टिस कुछ नहीं हो सकता। तो practice is the key to success. I hope you will backtest this strategy again, and if you like this video please press the like button and give your comments in the comment section कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा या नहीं लगा, और नेक्स्ट वीडियो क्या हो सकती है, किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं, और पसंद आया दोस्तों में शेयर करना ना भूले। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो दोस्तों प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन, आपकी लाइक्स, आपकी कमेंट्स मुझे मोटिवेट करती हैं। मेरा काम आपको मोटिवेट करने का है, तो आपका रूल बनता है, आपका फर्ज बनता है मुझे मोटिवेट करने के लिए। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye.